हेलो बच्चों, मेंटल एबिलिटी के इस वीडियो सॉल्यूशन लेक्चर में स्वागत है। आज हम देखेंगे Open Dice का होमवर्क के सॉल्यूशंस, ठीक है। तो कल आप लोगों को ये वीडियो मिला था, तो आप लोगों ने सॉल्व किया हो, मैं उम्मीद कर रहा हूँ, ठीक है। तो अभी स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। तो क्वेश्चन नंबर क्या बोल रहा है कि ये जो दिया हुआ है पेपर का टुकड़ा, इसको अगर हम मोड़ते हैं तो इनमें से ए बी सी डी में से कौन कौन से डाइस बनना पॉसिबल है, ठीक है। तो देखो इंग्लिश में भी लिख के दिया है मैंने, गुजराती में भी लिख के दिया है, ठीक है। तो अब हम सॉल्व करते हैं। तो जैसा कि लेक्चर में बताया था कि जो अकेले हैं वो एक दूसरे के अपोजिट होंगे, मतलब ए के अपोजिट में क्या है, डी है, और फिर एफ, उसके बाद फिर बड़े वाले इस पट्टी पे आ जाएंगे। बड़े वाले पट्टी में पहला लेटर एफ है, ठीक है। उसको छोड़ के जो होगा, जैसे एफ को एफ है, एफ के बाद ई छोड़ दो फिर बी, मतलब एफ का अपोजिट में क्या है, बी है, ठीक है। अब ई का अपोजिट में क्या है, उसी तरह उसका एक छोड़ के, तो ई के बाद बी है, बी को छोड़ दो फिर सी। ये हो गया हमारा डाइस का कॉन्फ़िगरेशन। क्या कि मतलब ए के अपोजिट में डी होगा, एफ के अपोजिट में बी होगा, ई के अपोजिट में सी होगा, ठीक है। अपोजिट मतलब जस्ट उल्टी फलक पे। अच्छा, अब क्या करना हमारा काम है कि ऑप्शन छांट लेने हैं। तो देखो यहाँ पहला ऑप्शन ए देखो, ए में क्या बोल रहा है, बी, ए में क्या बोल रहा है, बी ई एफ, ठीक है। तो यहाँ देखो बी और ई क्या है, आपस में है, लेकिन हमारे हमको क्या पता है कि बी और ई क्या है, अपोजिट है, तो ये ऑप्शन खत्म, ठीक। अब देखो F E D, F E D में देखते हैं तो एफ इसका हो गया, ई इसका हो गया और डी इसका हो गया। इसका मतलब क्या हुआ है कि तीनों फलक में सही सही चीज़ें हैं, ठीक। तो बी हो सकता है। अब सी देखो, सी में क्या है, बी सी ई, तो बी सी ई में देखते हैं तो सी और ई साथ में आ गया है, लेकिन ई और सी क्या है, अपोजिट है, तो ये ऑप्शन भी खत्म। अब डी ऑप्शन देखो, ई डी ए, तो हम लोगों को क्या पता है, ए और डी क्या है, अपोजिट है यहाँ पे, लेकिन यहाँ पे क्या किया है, बगल में दे दिया है, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। तो अपना आंसर क्या है, सिर्फ बी। तो ऑप्शन में से देखो क्या लिखा हुआ है, पहले लिखा है मात्र ए, सिर्फ ए, फिर दूसरा लिखा है बी ओनली, यहाँ पे भी बी मात्र बी होना चाहिए, तो अपना आंसर क्या हो गया, बी। तो ये वाला अपना ऑप्शन सही है। ए एंड सी तो हो नहीं सकता, ए बी सी डी तो है नहीं, बता दिया पहले ही। तो अपना आंसर क्या है, ओनली बी। अब देखते हैं नेक्स्ट सवाल। नेक्स्ट क्या कह रहा है, सेम वही चीज़ कि पेपर का टुकड़ा दिया हुआ है, तो इनमें से बताना है कि इसको जब मोड़ देंगे तो जो क्यूब बनेगा उसमें फाइव के अपोजिट में क्या है, ठीक है। तो सिंपल हमको पता है कि फाइव के अपोजिट में क्या होगा, बड़े वाले पट्टी को छोड़ो, जो अकेले है उनके अपोजिट में फाइव का उल्टा थ्री, तो सिंपल फाइव का अपोजिट थ्री है, तो इतना में हम आंसर मार देंगे, बाकी का देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिंपल था ये। अब देखो नेक्स्ट सवाल, देखो इस क्वेश्चन में क्या करते हैं सॉल्व करने के लिए, देखो ये फोटो, ये फोटोज़ बने हुए हैं, ठीक है, डिज़ाइन। तो अगर जिसको डिज़ाइन देखने में आसान लगता है तो वो डिज़ाइन से भी सॉल्व कर सकता है, लेकिन हम क्या करेंगे, इसमें नंबर लगा देंगे। नंबर लगाने से क्या होगा, थोड़ा सा आसान हो जाएगा ये। तो नंबर लगाते हैं वन टू थ्री, कुछ भी नंबर लगा दो अपने मन से, फोर फाइव सिक्स, है ना। अच्छा अब देखो, अब ऑप्शन में भी नंबर लगाना पड़ेगा, तो ये डॉट वाला ये फोर है, उसके बगल वाला ये फाइव है, और ये ऊपर अपना थ्री है है ना। हमको क्या पता है कि वन के अपोजिट में थ्री है, टू के अपोजिट में फाइव है और फोर के अपोजिट में सिक्स है, ठीक है। तो यहाँ से आप ऑप्शन में से मिला लो थ्री फोर फाइव, तो ये पहला ऑप्शन हो सकता है, ठीक है ना। दूसरा ऑप्शन देखते हैं। दूसरा में क्या है, ऊपर थ्री है, फिर यहाँ फाइव है और ये जो है ना तुम्हारा ये ये वन है। अब देखो थ्री फाइव और वन, थ्री फाइव और वन, हम क्या जानते हैं थ्री और वन अपोजिट में है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे थ्री और वन साथ में दे दिया है। अच्छा, थर्ड ऑप्शन देखो, थर्ड में भी ऐसे नंबर डालते हैं। ये ईटा वाला है मतलब ये वन है, ये लाइन वाला है तो ये टू है, और ये डॉट है छोट दूर दूर वाला तो ये फाइव है, है ना। अच्छा, तो अब देखो टू फाइव और वन, हमको क्या पता है कि टू और फाइव क्या है अपोजिट में है, और यहाँ क्या दिया है साथ में दे दिया, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा, ठीक। अब देखो ये मधुमक्खी का छत्ते जैसा है, तो ये सिक्स नंबर है अपना। ये नंबर मैंने यहाँ के हिसाब से अपने से लिखा है कि आपको मैं दिखा सकूँ, जिसको साफ साफ दिख रहा है तो उसको नंबर डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नंबर डालने से टाइम भी तो गया, ठीक है। अब देखो ये क्या है, टू थ्री और सिक्स, और टू थ्री और सिक्स, तो यहाँ पे भी टू थ्री और सिक्स सब अलग अलग है, तो ये भी ऑप्शन हो सकता है, है ना। तो इसमें क्या है, इस क्वेश्चन में दो दो आंसर हो गए, एक वन भी हो गया एक फोर भी हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस, इस क्वेश्चन के दो आंसर थे, बढ़िया। अब देखते हैं अपना नेक्स्ट सवाल। ये लास्ट क्वेश्चन है, इसमें भी वही सेम चीज़ करना है कि इसको जब मोड़ेंगे तो कौन सा इनमें से डाइस बनेगा, है ना। अच्छा, तो एक काम करते हैं, इसको बनाने का क्या तरीका है कि देखो सेम वैसे ही वहाँ पे जैसे नंबर किया था वैसे नंबर कर देते हैं। ये है वन, ये है टू, ये है नीचे वाला थ्री, ये ऊपर वाला फोर, ये फाइव और ये हो गया सिक्स, ठीक है। अब देखो मैं जो वन को सर्किल किया और थ्री, वन और थ्री अपोजिट में है एक दूसरे के, जैसे मैंने बताया था थ्योरी में वैसे ही। अब फोर और सिक्स एक दूसरे के अपोजिट में है, ठीक, और टू और फाइव एक दूसरे के अपोजिट में है ना। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वन का उल्टा में थ्री है, टू का उल्टा में फाइव है और फोर का उल्टा में सिक्स है। अच्छा बढ़िया। अब देखो मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ, ये देखो पहला ऑप्शन, पहला ऑप्शन में ऊपर नंबर करोगे तो क्या होगा, ये प्लस साइन क्या है अपने पास, प्लस साइन का नाम हमने क्या रखा है, टू रखा है, ठीक है। अच्छा, तो ये हमारे यहाँ टू है, ओके। अब देखो थ्री और सिक्स क्या है, देखो हमने क्या बोला कि टू है, ठीक है। तो अगर फाइव होता इसके पास में तो ये ऑप्शन नहीं होता, लेकिन क्योंकि यहाँ पे थ्री फाइव और सिक्स तीनों चीज सेम है, तीनों खाली जगह है, तो एक कंडीशन, एक कंडीशन ये हो सकता है कि यहाँ पे मान लो यही वाला ब्लैंक स्पेस हो, लेकिन ये भी तो पॉसिबल है कि ये जो है थ्री और सिक्स ही तो है यहाँ पे लिखा हुआ, एक यहाँ पे थ्री है खाली वाला, एक यहाँ पे सिक्स है, तो ये भी पॉसिबल है, ये बन सकता है, है कि नहीं। अब दूसरा ऑप्शन देखो तो और समझ में आए। टू का नंबर हमने क्या, प्लस, प्लस का मतलब टू और ये ब्लैक डॉट का मतलब वन, है ना। अच्छा, तो देखो यहाँ पे आ जाओ, इसमें इसमें क्या है, टू यहाँ पे है और वन यहाँ पे है, है ना, और एक खाली जगह है। तो हम जानते हैं कि सिक्स का नंबर जो हमने जिसको सिक्स दिया है वो भी तो एक खाली जगह है, तो यहाँ से वन हो गया, यहाँ से टू हो गया और यहाँ से सिक्स हो जाएगा, तो ये भी बन सकता है, है ना। अब देखो तीसरा, तीसरा में क्या है, एक ओपन डॉट जो कि फोर कहला रहा है, जिसको हमने नाम फोर दिया है, और एक ब्लैक डॉट जिसका नाम हमने वन दिया है, है ना। अब देखो ये हो गया यहाँ पे फोर, ये हो गया यहाँ पे वन, तो एक जो हमारा एक और खाली स्पेस है उसका नाम हमने फाइव दे रखा है, तो ये है ये, तो तीनों अलग अलग है, तो ये भी ऑप्शन हो सकता है। अब ये सेम चीज़ देखो, ये ऑप्शन थ्री और ये ऑप्शन फोर क्या है, सेम ही तो है, बस इसको रखने का स्टाइल अलग कर दिया है। जिसको ये दिख जाए उसके लिए ठीक है, लेकिन नहीं जिसको नहीं दिखा वो ऐसे फिर से नंबर कर लो कि ब्लैक डॉट का नाम वन है और ओपन डॉट का नाम फोर है, और वन वन यहाँ पे है और फोर यहाँ पे है, तो एक ऑप्शन और फाइव जो ब्लैंक स्पेस है उसका नाम फाइव वाला हो सकता है, तो ये ऑप्शन भी सही है। इसके लिए कारण हमारा जो आंसर होगा वो डी होगा। क्यों? क्योंकि इसमें क्या कह रहा है, वन टू थ्री और फोर चारों पॉसिबल है, ठीक है, चारों पॉसिबल है। अब ये देखो ये ऐसा क्यों हो रहा है, इसको मिटाते हैं तो दिख जाएगा तुम लोग को। इससे यहाँ पे ऐसा इसलिए हो रहा है कि जो ये जो तीन खाली जगह हैं ये आइडेंटिकल है, मतलब ये सेम है। तो ऐसा पॉसिबल है कि ये जो प्लेसेस है, ये जो खाली जगह है हर डाइस में, ये अलग अलग हो कंडीशन के हिसाब से, ठीक है। तो ये हमको संभावना के हिसाब से आंसर करना था, तो इसलिए संभावना के हिसाब से हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे ये चारों डाइस बनना पॉसिबल है, ठीक है। चलो अब देखते हैं Online Test के आंसर्स। nmms पहला सवाल क्या है कि बताना है कि चार के अपोजिट में क्या है, ठीक है। तो ये देखो चार कॉमन है दोनों में, तो हम पहले घड़ी की दिशा में लिख लेते हैं, चार दो छः, ठीक है, फिर चार पता नहीं पाँच, है ना। तो हमको क्या हुआ, छः पाँच का पता चल गया। अब चार के विपरीत में क्या क्या हो सकता है, चार के विपरीत में एक भी हो सकता है और तीन भी हो सकता है ना, और ऑप्शन में दोनों दिया हुआ है, ठीक। तो अब कैसे आंसर करेंगे जब पासा तो दिया नहीं है। तो देखो ये एक कंडीशन होता है स्टैंडर्ड डाइस, जिसको बोलते हैं स्टैंडर्ड डाइस। स्टैंडर्ड मतलब क्या होता है, मानक, मानक पासा, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जो भी तुम्हारा डाइस होता है ना, उसके जो हर फलक होता है, जो विपरीत फलक पे आगे वाला फलक हो गया, उसके पीछे वाला फलक, उसको जब जोड़ते हैं तो वो सेवन देता है। ये होता है स्टैंडर्ड डाइस का डेफिनेशन कि एक फलक को उसके विपरीत फलक से जोड़ते हैं, ठीक है, तो सेवन आना चाहिए। जैसे ऊपर का नीचे से जोड़ो तो सेवन, सामने का पीछे से जोड़ो तो सेवन, लेफ्ट का राइट से जोड़ो तो सेवन, ठीक है। ये कंडीशन होता है मानक पासा का। तो अब हम यहाँ क्या देख रहे हैं, इसमें क्या होता है ना, अगर उसमें जब तक एक भी प्लस सेवन ना हो ना तो वो मानक पासा नहीं कहलाता है, ठीक है ना। तो यहाँ देखो कि सिक्स प्लस फाइव करते तो क्या आता है, इलेवन आता है, ठीक है, इलेवन आया।
लेकिन ये तो सेवन नहीं है। इसका ये मतलब हुआ कि जब हम अगर चार से इन दोनों में से कोई भी एक जोड़ेंगे तो वो सेवन नहीं आना चाहिए, अभी भी नहीं आना चाहिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर छः पाँच को जोड़ने से सेवन नहीं आया तो चार और एक को जोड़ने से तो सेवन नहीं आता, और चार और तीन को जोड़ने से आ जाता है, ठीक है। तो चार और तीन को जोड़ने से आ जाता है, इसलिए चार और तीन वाला कंडीशन नहीं होगा, इसलिए थ्री नहीं होगा चार के अपोजिट में, एक होगा। ये एक तरीका है सॉल्व करने का, ठीक है। देखो ये एक स्पेशल केस है, जब मेरा ट्रिक कहीं फंस जाए तो फिर ये मानक पासा या स्टैंडर्ड पासा का रूल लगाना है। तो मैंने क्या बोला कि जब एक भी फलक अगर जोड़ने पे सेवन प्लस सेवन आए तो ही बाकी के फलक भी जोड़ के सेवन होंगे। ये स्टैंडर्ड पासा का कंडीशन है। अब क्योंकि ये पासा स्टैंडर्ड नहीं था तो इसको बोलेंगे नॉन स्टैंडर्ड, नॉन स्टैंडर्ड, है ना, ठीक है। ये एक अच्छा सवाल था, बहुत लोगों ने छोड़ दिया हो या फिर गलत मार्क किया होगा तो कोई बात नहीं, बट अभी समझ लो, नाइन टेन वाले भी समझ लो ये स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड पासा और नॉन स्टैंडर्ड पासा क्या होता है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, ये तुम्हारा डॉट डॉट सिचुएशन का क्वेश्चन है। इसमें क्या करते हैं, कंडीशन देखते हैं और ऑप्शन से छांट लेते हैं। पहला कंडीशन देखो, ये रेड आ रहा है, इसमें क्या है, ट्रायंगल और स्क्वायर, मतलब त्रिकोण और चौरस। तो ये रहा यहाँ पे त्रिकोण और चौरस, ये यहाँ पे इतना है, है ना। तो एक कंडीशन सही है। दूसरा कंडीशन देखो, ट्रायंगल और सर्कल, तो ट्रायंगल और सर्कल क्या इतना सा जगह है यहाँ पे ट्रायंगल और सर्कल के लिए, यहाँ पे हो सकता है। तो आंसर हो गया ए। बाकी ऑप्शन देखने की जरूरत नहीं है, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं question number three. Question number three क्या कह रहा है, सेम डॉट सिचुएशन वाला है। तो पहला कंडीशन देखो क्या है, सिर्फ मतलब लंब चौरस पे, सिर्फ लंब चौरस पे यहाँ पे कोई है, हाँ ये देखो यहाँ पे देखो थोड़ा सा जगह है जिसमें सिर्फ लंब चौरस है, तो यहाँ पे एक कंडीशन हो सकता है, है ना। दूसरा कंडीशन देखते हैं, सर्कल और लंब चौरस, है ना, सर्कल और लंब चौरस यहाँ पे हो सकता है। तीसरा कंडीशन देखो क्या है, स्क्वायर, ट्रायंगल और सर्कल, मतलब चौरस, त्रिकोण और सर्कल, चौरस, त्रिकोण और सर्कल। तो यहाँ देखो कि यहाँ पे चौरस कभी भी सर्कल के साथ आया ही नहीं है, तो ये ऑप्शन तुम्हारा नहीं होगा। बढ़िया, फिर से आ जाओ इस पे, इसमें पहला कंडीशन लगाओ बी में, बी में यहाँ पे हो सकता है तुम्हारा पहला कंडीशन सिर्फ लंब चौरस पे, दूसरा कंडीशन लंब चौरस और सर्कल पे यहाँ पे हो सकता है। अब तीसरा कंडीशन तुम्हारा क्या है, चौरस, त्रिकोण और सर्कल, तो यहाँ भी देखो वही सेम, चौरस और सर्कल कभी साथ में आया नहीं है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। तीसरा ऑप्शन देखो, इसमें पहला कंडीशन सिर्फ लंब चौरस पे, तो लंब चौरस तो कभी अकेले है ही नहीं, तो ये ऑप्शन तो उसमें होगा नहीं। अब डी पे आ जाओ, डी का पहला कंडीशन यहाँ पे देखो ऊपर में लंब चौरस खाली है और नीचे में थोड़ा सा खाली है, तो यहाँ पे पहला कंडीशन सही है। दूसरा कंडीशन क्या था अपना, लंब चौरस और सर्कल पे, तो लंब चौरस और सर्कल पे ये देखो ब्लू कलर से यहाँ पे है ना, ये हो सकता है। अब तीसरा कंडीशन क्या है, चौरस, त्रिकोण और सर्कल, तो ये रहा तुम्हारा चौरस, त्रिकोण और सर्कल के लिए छोटा सा यहाँ पे, है ना, छोटा सा यहाँ पे, ये जो येलो वाला बनाया है उसके अंदर में जो जगह है वहाँ पे। तो अपना आंसर क्या होगा, डी। ऐसे भी अपना ए बी सी आंसर आया नहीं था तो आंसर डी होने वाला था। ये क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें क्या है भाई, डॉट सिचुएशन वाला कहानी। तो पहला कंडीशन देखो क्या है, सर्किल और लंब चौरस। सर्किल और लंब चौरस यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। फिर दूसरा कंडीशन क्या है, सर्किल और ट्रायंगल और लंब चौरस, मतलब तीनों। तो इसमें देखो यहाँ पे तीनों हो सकता है, तो इसलिए ये अपना आंसर है, ठीक है। बाकी देखने का जरूरत नहीं। क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है, इसमें क्या बोल रहा है, त्रिकोण बताना है कितने त्रिकोण है, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन भी हम कर चुके हैं क्लास में। नंबर करो वन टू थ्री फोर फाइव, अब इसको ले लो जीरो, ठीक है। पांच ट्रायंगल हमारे हो चुके हैं। तो देखो फाइव जीरो और थ्री मिला के एक ट्रायंगल हुआ, यहाँ पे लिख देते हैं ना आसानी के लिए। फिर फोर जीरो वन को मिलाओ तो एक और ट्रायंगल हुआ, है ना। अब येलो से one zero five, two zero five, sorry two zero five मिलाओ तो एक ट्रायंगल हुआ। टू जीरो फोर को मिलाओ तो एक और ट्रायंगल होगा। अब वन जीरो थ्री को मिलाओ तो एक और ट्रायंगल हुआ। तो टोटल कितने हुए, पाँच हुए, पहले के पाँच मिला दो दस आंसर। अब आगे बढ़ते हैं। इसमें क्या बोला है कि चौरस कितने हैं, है ना, वो बताना है। तो चौरस कितने हैं वो बताओ। तो पहले हम गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तो दिख गए भाई। चलो अब देखो नौ दस ग्यारह, है ना, तीन और हुए ना रेड कलर से। अब ग्रीन से बनाओ, ये देखो एक दो तीन, इतने हो गए। अब देखो इसको मिटाते हैं थोड़ा सा तो तुमको अच्छे से दिखा सकेंगे हम। अब देखो यहाँ पे भी स्क्वायर्स हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, दस हो गए। अब जोड़ो कितने हुए, आठ प्लस तीन ग्यारह, ग्यारह तीन चौदह, चौदह दस चौबीस, अपना आंसर ट्वेंटी फोर हो गया, ठीक है। ये भी आसान क्वेश्चन था। अब देखते हैं question number seven. Question number seven क्या कह रहा है, सर्किल बताना है इसमें कितने हैं। सर्किल गिनना कितना आसान है, गिन दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह, तो अपना आंसर क्या हो गया, तेरह, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन फोर्टीन भी था, लेकिन अपना आंसर क्या हुआ, तेरह, ठीक है। अब देखो क्वेश्चन नंबर एट, क्वेश्चन नंबर एट में क्या है? स्टार के अपोजिट में क्या है ये बताना है। स्टार क्या है? स्टार ये है। बढ़िया। अच्छा, तो कैसे सॉल्व करते हैं बताए ना, कौन से कॉमन है पहले और दूसरे डाइस में? एट द रेट और स्टार, एट द रेट और स्टार। यहाँ से क्या पता चला माइनस के अपोजिट में क्या है? प्लस है, ठीक है। दूसरा और तीसरा डाइस देखो, इसमें क्या है? At the rate star plus. तो यहाँ पे क्या दिखा हमको कि स्टार और प्लस यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है। यहाँ से क्या पता चला कि ये डॉलर का साइन अपोजिट है किसके? एट द रेट के, है ना। तीसरा और चौथा डाइस, इसमें क्या दिखता है? डॉलर का साइन और प्लस, और इसमें भी डॉलर का साइन और प्लस। तो यहाँ से क्या पता चला? स्टार और एट, स्टार और एट एक दूसरे के अपोजिट में है। तो आंसर क्या होगा? सी। ठीक है, इसी के साथ क्लास एट के सॉल्यूशन खत्म। तो अब ये है अपना online test two class nine के लिए सॉल्यूशन। क्लास नाइन में बारह क्वेश्चन थे और क्लास टेन में आठ क्वेश्चन। तो जो क्लास टेन के जो आठ क्वेश्चन है वो भी इन्हीं इन्हीं में है, ठीक है। तो मैं इन्हीं में बता दूंगा और आप लोग देख लेना। बढ़िया, अब स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? फाइंड द स्ट्रेट लाइन। इसमें सीधी रेखाएं बतानी है कितनी है, ठीक है। ये तो आसान है, इसको गिन दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। इसका आंसर हो गया चौदह, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट बोल रहा है कि इसमें कितने रेक्टेंगल्स है, मतलब इसमें लंब चौरस कितने हैं, इसमें लंब चौरस बताना है, ठीक है। तो हमको तो पता है लंब चौरस, जितने भी लंब चौरस होते हैं जब वो गिनना होता है तो स्क्वायर्स भी अगर हो तो वो भी गिनना होता है, है ना। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। तो आओ गिनते हैं, एक दो तीन चार, एक एक करके ये चार हो गए। अब एक और तीन को मिलाओगे तो पाँच, दो और चार को छः, एक और दो को सात, तीन और चार को आठ, और एक सबसे बड़ा यहाँ वाला, तो ये है तुम्हारा नौ। आंसर हो गया नौ, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट। ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इसमें क्या बोल रहा है, इक्विलेटरल ट्रायंगल कितने हैं, ठीक है। ट्रायंगल मतलब त्रिकोण नहीं पूछ रहा, इक्विलेटरल त्रिकोण पूछ रहा है। इक्विलेटरल त्रिकोण क्या होता है, जिस त्रिकोण के सभी भुजाएं बराबर हो, है ना। तो बताओ, तो देखो अगर हम त्रिकोण देखते हैं तो एक त्रिकोण हमको ये दिख रहा है, है ना, यहाँ भी दिख रहा है, यहाँ भी दिख रहा है और यहाँ भी दिख रहा है, और भी छोटे छोटे हैं यहाँ पे, ठीक है। लेकिन हमारा मेन काम क्या है बताना कि इसमें ये समान भुजाएं वाले त्रिकोण कितने हैं। तो हमको पता है, देखो यहाँ पे साइड में बताते हैं कि एक स्क्वायर है, है ना, एक चौरस है। अब अगर इसके डायगोनल पे लाइन खींचते हैं ना, मान लो इसकी जो एक भुजाएं हैं उसका नम, उसका जो लेंथ है, उसकी जो लंबाई है वो ए है, और स्क्वायर है तो सारी भुजाएं बराबर होगी। तो इस, इसके, इसका, इस जो मैंने ब्लू से बनाया इसकी जो लंबाई होगी वो कितनी होगी, तो हमको पता है ए रूट टू होगी। कैसे निकाला मैंने? क्योंकि एक राइट ट्रायंगल है तो हम पाइथागोरस थ्योरम लगाते हैं तो A square plus A square का अंडर रूट, तो इसका आंसर क्या आता है? ये हुआ ना टू रूट ए स्क्वायर, तो इसको लिख सकते हैं कैसे? ए रूट टू। अच्छा, ए रूट टू लिख दिया, बढ़िया। तो ये ए है, ये ए है और ये ए रूट टू है। तो ये जो ट्रायंगल बनता है, ये जो रेड से बनाया मैंने, ये समान भुजाओं वाला त्रिकोण नहीं है, ठीक है। तो उसी कॉन्सेप्ट को लेते हुए साथ में यहाँ देखो, ये मान लो एक ए नाम का है ये, ठीक है। तो अब जब इसका ये निकालोगे, है ना, तो ये कितना होगा? A root two by two, A root two by two, क्योंकि ये ये ए है तो ये ए रूट टू होगा पूरा। तो इसका जो ये छोटा सा हिस्सा होगा ब्लू में बनाते हैं, ये A root two by two होगा। उसी तरह ये भी A root two by two होगा। तो अगर ये A root two by two है, ये A root two by two है और ये ए है, तो ये जो त्रिकोण बनता है ये समान भुजाओं वाला त्रिकोण नहीं है, मतलब इक्विलेटरल ट्रायंगल नहीं है। तो इससे क्या पता चला कि हमने जितने भी त्रिकोण गिने थे वो सारे समान त्रिकोण, समान भुजाओं वाले त्रिकोण नहीं है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा अपना जीरो, ठीक है। ये हो गया, मैंने ये इन चारों का बताया। अब वही सेम छोटे में भी, ये छोटा वाला जो है इसमें भी वही सेम कॉन्सेप्ट से सोच लो कि इसका जो लेंथ होगा ये वाले का, उससे ये वाला और ये वाला बराबर नहीं होगा, ठीक है, इसलिए इसका आंसर होगा जीरो, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट, इसमें क्या पूछा है, how many squares are there, इसमें चौरस कितने हैं। अच्छा, तो हमने ऐसे क्वेश्चन कर रखे हैं वैसे तो, बट मैं फिर से बता दे रहा हूँ। तो पहले छोटे छोटे को गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, ये तो बारह हो गए छोटे छोटे, है ना। अब हम गिनते हैं मिला मिला के, तो ये देखो एक दो और तीन चार को मिलाओगे तो एक बनेगा, ठीक है। पाँच छः सात आठ को मिलाओगे तो एक और बनेगा, ठीक है। अब नौ तीन पाँच दस को मिलाओगे तो एक और बना, और चार ग्यारह बारह और छः को मिलाओगे तो एक और बनेगा, है ना। पहले बारह था, फिर हमने अभी दो रेड वाले में बनाया और दो ग्रीन से बनाया, तो कितने हो गए सोलह। अच्छा, और देखो और है क्या, पहले और देखते हैं, और है, हाँ है। देखो ये सबसे बड़ा वाला, ये सबसे बड़ा एक और है, तो एक और जोड़ दो सत्रह। और एक अपना ये देखो, मैं अभी बनाता हूँ येलो से, तीन चार और पाँच छः को जोड़ोगे तो ये भी तो है, तो एक और अठारह, तो अठारह। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सवाल पे। ये अपना फिफ्थ सवाल है, ठीक है। और ऐसा सवाल मैंने क्लास में भी कराया है, ध्यान होगा तो, है ना। तो इसको पहले क्या करते हैं, इन दो लाइन को अगर मान लो हटाते हैं तो ये फिगर कुछ ऐसा दिखेगा जैसा मैंने क्लास में करा रखा है, है ना।
इसमें इसको सॉल्व करने का क्या तरीका होता है, इसको नंबर कर दो वन टू थ्री फोर, है ना, और ये टू, और ये इसको भी वन टू मान लो, ठीक है। अब क्या करते हैं, इनको आपस में जोड़ते हैं। जोड़ोगे कितना होगा ये, one plus two three, three plus three six, six plus four ten, ये हो गया टेन। अच्छा, मतलब इस वाले रेक्टेंगल में दस लंब चौरस है, ठीक है। अब ये वन और टू को जोड़ो कितना हो गया थ्री, तो इसमें कितने तीन लंब चौरस है, और इसमें कितने ये वाले नीचे वाले इसको, ये भी वन टू करके जोड़ोगे तो तीन है। अच्छा, अब क्या करते थे हम लोग, तीन हो हमको पता चल गया तीन तीन फिगर में, तो दस प्लस तीन प्लस तीन टोटल कितना हो गया सोलह हो गया। लेकिन मैंने क्या बताया था कि जब हम ऐसे जोड़ते हैं तो इससे क्या होता है, यहाँ वाला वन दो बार आ गया, एक बड़े वाले फिगर के कारण आया और एक इस फिगर के कारण आया, तो एक इसके कारण घटाओ। और ये वाला यहाँ पे जब हम लेते हैं, यहाँ पे भी ये वाला जो बॉक्स होता है, ये जो मैं अभी ग्रीन से बनाता हूँ, ये ये क्या होता है दो बार आता है, तो क्या करते हैं यहाँ से भी एक और घटा लेते हैं, घटा दो, ठीक है। तो अब कितना हो गया ये चौदह, बढ़िया। तो इस फिगर का ये चौदह है, लेकिन हमारे फिगर में क्या है, ये दो लाइन भी तो है जो हमने ब्लू से ब्लू से मिटा दिए थे, ब्लू से काट दिए थे, है ना। तो अब इनको हटाओ। अब अब क्या होगा, इनको हमने जब जोड़ा तो ये हमने ये जोड़ा है ना, तो जब अब हम जब ये लाइन को मान रहे हैं तो इसके कारण अब क्या होगा, यहाँ पे भी एक और दो ये एक्स्ट्रा आया, और यहाँ पे भी एक और दो ये एक्स्ट्रा आया, है कि नहीं। तो अब तुम जोड़ लो, तो जोड़ते हैं तो देखो पहले का चौदह, यहाँ का दो है ना, एक और दो, और यहाँ का भी दो, एक और दो, बढ़िया। तो चौदह प्लस चार कितने हुआ अठारह, तो आंसर अठारह हो गया। अब कोई यहाँ पे ये मत कर देना कि वन प्लस वन और टू है प्लस कर दिया इनको और थ्री बोल दिया, ये थ्री सही है, लेकिन कब तक सही है, जब जब हम सिर्फ इन पे बात करें, जब ये वाला भी बाहर वाला जो है ये भी लेना हो, लेकिन हमने क्या किया थ्री तो पहले ले लिया था, है ना, तो इसलिए इसको जोड़ा नहीं, ठीक है। अगर इसको कोई इस तरीके से नहीं करना चाहता तो इसका एक और तरीका है। क्या तरीका है सुनो, क्या तरीका है कि इसको ऐसे नंबर करो वन टू थ्री फोर, ये अलग फिगर है ऐसे मान लिया हमने, फिर ये वन टू थ्री ये अलग फिगर है, और यहाँ भी वन टू ये अलग फिगर है। अब क्या करो इनको जोड़ दो। अब यहाँ जोड़ोगे तो वन टू कितना हो गया, ये थ्री हो गया, वन टू ये कितना हो गया थ्री हो गया, और ये इनको जोड़ दो कितना है ये दस है, है ना, दस है। अच्छा अब क्या करो इनको जोड़ दो, दस प्लस तीन तेरह, तेरह प्लस तीन सोलह, ठीक है। अब लेकिन जब ऐसे करोगे तो क्या होगा, ये वाला रेक्टेंगल छूट जाएगा तुम्हारा गिनना, ये रेक्टेंगल और ये रेक्टेंगल, तो इनको फिर से जोड़ना पड़ेगा, तो अठारह। तो ये कुछ ऐसा सवाल है कि पहले वाले तरह से करो तो भी तुमको कुछ जोड़ना पड़ेगा, और दूसरे वाले मेथड से भी करो तो भी कुछ जोड़ना पड़ेगा, है ना। तो तुमको जिससे आसानी लगे तुम उससे बनाओ। तो इसका आंसर क्या है अठारह। बढ़िया। अब देखते हैं नेक्स्ट, बताना है कितने वृत्त हैं इसमें। वृत्त मतलब क्या होता है सर्कल्स, है ना। तो इसका सिंपल तरीका क्या बताया था, मार करके गिन लो, सबसे बड़ा एक दो है ना, फिर ये तीन, फिर ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और पंद्रह, है कि नहीं, पंद्रह। तो इसका आंसर क्या हो गया अपना, सी का पंद्रह, है कि नहीं। ये दिख रहा है ये सी का पंद्रह नीचे, सी का पंद्रह, है ना। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन सवाल पे। सेवन सवाल क्या कह रहा है कि द टू पोजीशन, मतलब दो फिगर दिए हुए हैं एक डाइस के, है ना, मतलब ये डाइस सेम है, इसके दो अलग अलग पोजीशन दिए हुए हैं। बताना है कि अगर ए नीचे है तो टॉप पे क्या है, मतलब ए के अपोजिट में क्या है, बस ए के उल्टे में क्या है ये बताना है। अच्छा, तो अब यहाँ देखो दो डाइस है, इसमें से कॉमन क्या दिख रहा है हमको, थ्री कॉमन दिख रहा है, तो हम घड़ी की दिशा में लिखेंगे, क्या लिखेंगे, थ्री फाइव फोर पहले डाइस के लिए, और दूसरे डाइस के लिए थ्री सिक्स टू। बढ़िया, तो चार का अपोजिट में दो है, छः का अपोजिट में पाँच है, तो अब बचा क्या, एक, तो तीन के अपोजिट में क्या है, एक है, तो अपना आंसर क्या होगा, थ्री। आसान था, ठीक। उम्मीद है आप लोगों ने टेस्ट में ये सही किया होगा। क्वेश्चन नंबर एट, इसमें क्या पूछा है कि थ्री के अपोजिट में क्या है, है ना। तो अभी हम क्या करते हैं, देखते हैं पहला दूसरा डाइस, इसमें कुछ कॉमन है नहीं, दूसरा और तीसरा देखो, इसमें क्या कॉमन है, फाइव कॉमन है ना। तो लिखो घड़ी की दिशा में फाइव सिक्स थ्री, फिर इसमें लिखो फाइव फोर वन, तो यहाँ से क्या पता चला थ्री के अपोजिट में वन है, पता चला ना। लेकिन अब देखो ये N T S C level two का क्वेश्चन था, इसलिए ये अच्छा क्वेश्चन है। ये देखो अब जब तीसरा और चौथा पासा देखते हैं तो इसमें क्या कॉमन दिख रहा है, फाइव और फोर कॉमन दिख रहा है ना। और यहाँ जब देखते हैं तो सिक्स के अपोजिट में वन बता रहा है, क्या बता रहा है, सिक्स के अपोजिट में वन, है ना। तो, तो, तो हमारा ये वाला जो ट्रिक था वो गलत हो गया, है ना। तो अब हम क्या करते हैं, इसको ऐसे सोचते हैं कि ये एक स्टैंडर्ड डाइस है। ये क्या है, एक स्टैंडर्ड डाइस। स्टैंडर्ड डाइस क्या होता है, जिसके हर फलक विपरीत फलकों को जोड़ेंगे तो वो सेवन आएगा। जैसे आगे और पीछे का जोड़ोगे तो सेवन, ऊपर और नीचे का जोड़ोगे तो सेवन, लेफ्ट और राइट के जोड़ोगे तो सेवन आना चाहिए, है ना। तो अब देखो, जब हम मान लो ये वाला डाइस देखते हैं, फोर्थ डाइस, सारे डाइस में देखेंगे बट पहले फोर्थ देखो, छः पीछे क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, तब ये सेवन होगा, ठीक है। इसी तरह ये फोर तो पीछे क्या थ्री होना चाहिए, ऊपर क्या है फाइव तो नीचे क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए, ये होना चाहिए और ये हो, हो भी सकता है, ठीक है, तब ये मानक पैसा कहलाएगा। अब हम आगे इसमें देखते हैं, इसमें क्या है फाइव, पीछे क्या होना चाहिए टू, वन के पीछे क्या होना चाहिए सिक्स, फोर के नीचे क्या होना चाहिए थ्री, ठीक है। तो हम क्या देख रहे हैं, इसमें जो कंडीशंस हैं वो सारे मानक पासा जैसा है, क्योंकि मानक पासा अगर तभी नहीं होगा जब ये नंबर उसके बाजू वाले, मतलब जब पाँच को जोड़ना हो दो पाँच जोड़ के दो आता है सात, लेकिन क्या होगा, दो उसके बाजू में हो, या फिर चार को जोड़ के आता है, चार में तीन जोड़ के आता है सात, लेकिन तीन कहाँ हो, चार के बाजू में हो। अगर ऐसे कुछ होता तब ये नॉन स्टैंडर्ड डाइस होता, लेकिन अभी क्या ये फॉलो कर रहा है, ठीक है। उसी तरह दूसरे डाइस में देखो, ऊपर थ्री है तो नीचे क्या फोर होना चाहिए, उसी तरह यहाँ पे सिक्स है तो पीछे क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए, यहाँ फाइव है तो यहाँ क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए, ठीक है। एक और डाइस बचा, इसको भी देख ही लो। इसमें क्या देख रहे हैं, ये वन है, पीछे क्या होना चाहिए, सिक्स होना चाहिए, उसी तरह ये फोर है, पीछे क्या होना चाहिए, थ्री होना चाहिए, उस तरह टू है तो नीचे क्या होना चाहिए, फाइव होना चाहिए, है ना। जहाँ भी क्या देख रहे हैं कि इन इस इन तीनों डाइस में, इन चारों डाइस में, सॉरी, इन चारों डाइस में जो स्टैंडर्ड पासा का कंडीशन होता है कि उनके फलकों को जोड़ेंगे तो वो सात आएगा, ये फॉलो हो रहा है, है ना। तो इसलिए अब हम इस क्वेश्चन को इस अपने ट्रिक से ना करके सिंपल ये स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड डाइस का जो रूल होता है वो लगा देंगे, है ना। तो जब हम ये रूल लगाएंगे तो हमको क्या पता है कि थ्री को फोर में जोड़ते हैं, थ्री को जब फोर में जोड़ते हैं तो वो सेवन आएगा, है ना। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो फोर है। समझ में आया? ये भी एक अच्छा क्वेश्चन था, NTSE level two में आया था, तो बहुत लोगों ने गलत किया होगा, तो कोई बात नहीं। अब देखते हैं नेक्स्ट सवाल। चलो ये अपना क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोल रहा है, अगर हर विपरीत फलक पे जो नंबर है उनको अगर जोड़ते हैं तो वो सेवन आएगा, है ना। ऐसा क्वेश्चन भी हमने क्लास में कर रखा है, ठीक है। तो हम देखते हैं, अगर थ्री के उल्टे में फोर होगा तभी सेवन होगा, और हमको सामने कोई फोर दिख नहीं रहा। वो अब ऊपर देखो फाइव है तो नीचे क्या है, टू चाहिए, लेकिन टू तो यहाँ दे दिया है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ देखो यहाँ फाइव है तो उल्टा में टू होना चाहिए, यहाँ थ्री है तो नीचे फोर होना चाहिए, और यहाँ वन है तो यहाँ पीछे सिक्स होना चाहिए। तो ये कंडीशन हो सकता है, तो यही अपना आंसर है। अब देखो यहाँ पे सिक्स पीछे वन होना चाहिए, फोर तो यहाँ थ्री होना चाहिए इस तरफ में, लेकिन यहाँ पे क्या है, थ्री ऊपर दे दिया तो ये ऑप्शन नहीं होगा। अब यहाँ देखो सिक्स है तो पीछे वन होना चाहिए, लेकिन वन कहाँ बाजू में दे दिया है, है ना, पीछे वन होना चाहिए लेकिन वन बाजू में दे दिया, ये ऑप्शन भी नहीं होगा। ये तो आसान था, मैंने क्लास में कर रखा है, उम्मीद है सबने सही किया होगा टेस्ट में, ठीक है। बी आंसर है इसका। अब देखो next question, question number ten. हाँ तो इसमें क्या करना है, इसमें वही सेम पूछा है कि अगर ये स्टार है तो स्टार के विपरीत में क्या दिया हुआ है, है ना। तो देखो पहला और दूसरा डाइस देखो, इसमें क्या है, ये एट द रेट और स्टार कॉमन है, है ना। तो यहाँ से क्या पता चला कि प्लस के विपरीत में क्या है, माइनस है, ठीक है, इतना पता चल गया, ठीक है। अब तीसरा स्टार मतलब दूसरा डाइस और तीसरा डाइस देखो पासा, है ना। तो इसमें क्या देखते हैं कि ये स्टार और ये प्लस, यहाँ पे ये स्टार और ये प्लस है, तो यहाँ से क्या पता चला कि एट द रेट के विपरीत में क्या है, ये डॉलर का साइन है, ठीक है। अच्छा, तो अब क्या बचा, अब बचा क्या, सिर्फ स्टार बचा और एट बचा। तो जाहिर सी बात है स्टार के अपोजिट में क्या होगा, एट होगा। और ये चीज़ तुम इसको, इस डाइस को भी करके देख सकते हो, ठीक है। समझ में आया ये कैसे किया? ये यहाँ पे एट द ये डॉलर है, यहाँ पे डॉलर है, यहाँ पे प्लस है, यहाँ पे प्लस है। तो यहाँ से क्या पता चला कि ये जो स्टार है इसके अपोजिट में क्या है, एट है। यहाँ से आंसर वेरीफाई हो गया। बढ़िया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये देखो, ये दो क्वेश्चन किसके हैं, डॉट सिचुएशन के क्वेश्चन है। इसका तरीका क्या बताया था कि देखो पहला डॉट, पहला कंडीशन देखो क्या है, सर्किल और ट्रायंगल के अंदर एक डॉट है। तो अब पहला ऑप्शन में देखो सर्किल और ट्रायंगल में एक डॉट हो सकता है, तो हाँ सर यहाँ पे एक छोटा सा जगह है उसमें वो हो सकता है सर्किल और ट्रायंगल। दूसरा कंडीशन क्या बोल रहा है, ट्रायंगल और स्क्वायर, मतलब त्रिकोण और चौरस। तो यहाँ पे त्रिकोण और चौरस के लिए भी यहाँ पे जगह है, है ना, सर्किल के बाहर। अरे जहाँ पे डॉट है वो नहीं, ये देखो यहाँ पे ब्लैक है ना, यहाँ पे, तो ये ऑप्शन हो सकता है, ठीक है। तो अपना आंसर यही होगा, खत्म। एग्जाम में आगे बढ़ने की जरूरत नहीं है, यही आंसर हो गया। लेकिन फिर भी हम यहाँ पे तुमको दिखा देते हैं जल्दी से। ट्रायंगल और सर्किल, ट्रायंगल और सर्किल यहाँ जब भी साथ में है तो स्क्वायर, ये ऑप्शन नहीं होगा। यहाँ देखो ट्रायंगल और सर्किल जब भी साथ में है तो उसमें क्या है, स्क्वायर है, है ना, ये वाला हिस्सा में, तो ये भी नहीं होगा। अब यहाँ देखो ट्रायंगल और सर्किल, यहाँ पे भी ट्रायंगल और सर्किल जब भी साथ में है तो वो क्या है, स्क्वायर के अंदर, तो ये ऑप्शन भी नहीं होगा। बढ़िया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लेते हैं। एक सिंगल डॉट है इसमें, तो क्या बोल रहा है, ट्रायंगल और सर्किल के बीच में डॉट है। अच्छा, स्क्वायर में नहीं है, तो ट्रायंगल और सर्किल, तो इसमें तो ट्रायंगल और सर्किल कभी साथ में है नहीं, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। ट्रायंगल और सर्किल यहाँ पे साथ में है जब भी, तो उसमें क्या है, स्क्वायर भी है, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। ट्रायंगल और सर्किल यहाँ पे साथ में है तो यहाँ पे देखो हो सकता है, है ना, यहाँ पे डॉट किया, ये सही है। अब फोर्थ ऑप्शन भी देख ही लो, ट्रायंगल और सर्किल जहाँ पे जब भी साथ में है तो उसमें क्या है, स्क्वायर आ गया, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। इसका आंसर क्या हो गया, थ्री। बढ़िया। ये था आपके क्लास एट, नाइन और क्लास टेन के सॉल्यूशन, ठीक है। नाइन के बारह क्वेश्चन थे और टेन के आठ जो क्वेश्चन थे वो इन्हीं में से थे, तो आप लोग उस हिसाब से देख लेना अपना अपना। तो ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना और फिर मिलते हैं अगले वीडियो।